तो भाइयों स्वागत है आपका DAY 11 में। रात के बज रहे हैं 9 और हम लोग आज स्टार्ट करने वाले हैं रेशियो एनालिसिस। इंपॉर्टेंट चैप्टर है तुम्हारे भाई बीएचयू बीकॉम पर्सपेक्टिव से। तो यहाँ पे मैं डिटेल में स्टार्ट नहीं करूंगा कि रेशियो होता क्या है, ठीक है, रेशियो के एडवांटेजेस क्या होते हैं, ऑब्जेक्टिव्स क्या होते हैं, लिमिटेशंस क्या होती हैं, यार ये सारी चीज़ें मैंने Complete Course में पढ़ा रखी हैं। तो करवा रहा हूँ मैं फिलहाल रिवीजन, तो आराम से जो भी इंपॉर्टेंट बातें हैं, फॉर्मूलाज हैं, उसे हम यहाँ पे करने वाले हैं। सो स्टार्ट करते हैं आज के इस सेशन को, ठीक है। तो देखो सबसे पहले मैं बताना चाहूँगा कि रेशियो जो होते हैं वो होते हैं टोटल कितने टाइप के, किसी को पता है? वो होते हैं टोटल चार टाइप के, लिक्विडिटी रेशियो, सॉल्वेंसी रेशियो, तीसरा आता है सर हमारा यहाँ पे एक्टिविटी रेशियो, और चौथा आता है हमारा यहाँ पे प्रॉफिटेबिलिटी रेशियो, ठीक है। टोटल ये चार टाइप के रेशियो होते हैं, इन्हें हमें पढ़ना होता है और इसके अलावा कोई भी रेशियो नहीं होते हैं। इसी के अंदर अलग-अलग बाइफर्केशंस दिए हुए होते हैं, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं सबसे पहले लिक्विडिटी रेशियो से। तो लिक्विडिटी रेशियो के बारे में अगर मैं बात करूं तो लिक्विडिटी रेशियो किसी भी इंटरप्राइज, किसी भी फर्म के शॉर्ट टर्म ऑब्लिगेशंस को दर्शाता है। क्या वो फर्म अपने शॉर्ट टर्म रिक्वायरमेंट्स को, शॉर्ट टर्म ऑब्लिगेशंस को मीट आउट कर पाती है जब वो ड्यू होता है या नहीं कर पाती है। मान लो तुमने कोई लोन ले रखा है शॉर्ट टर्म पीरियड के लिए, इंटरप्राइज एज अ एंटरप्राइज तुमने लिया हुआ है, क्या तुम ड्यू डेट पे उसे, उस ऑब्लिगेशन को मीट आउट कर पा रहे हो या नहीं कर पा रहे हो, वो कौन दर्शाता है? लिक्विडिटी रेशियो दर्शाता है। तो liquidity ratio measures the short term solvency, which means the ability of an enterprise to meet its short term obligation as and when they become due. ठीक है सर, ये इसके अंदर हमें जानना होता है। अब इसके अंदर सबसे पहला आता है सर हमारा करंट रेशियो, ठीक है। करंट रेशियो की अगर मैं बात करूं तो ये क्या है सर करंट रेशियो? ये रिलेशनशिप कैलकुलेट करता है कि इनके बीच का सर करंट एसेट्स और करंट लायबिलिटी, इन दो के बीच के रिश्ते को दर्शाता है। कौन सर, कौन दर्शाता है? करंट रेशियो दर्शाता है। अच्छा सर, अगर इसके फॉर्मूला की बात करूं तो ये बेसिक फॉर्मूला होता है करंट असेट्स अपॉन में करंट लायबिलिटी। और वहीं मैं एक इंपॉर्टेंट पॉइंट की बात करूं जो कि है सर आइडियल रेशियो। एग्जाम्स में क्वेश्चंस बनते हैं। आइडियल रेशियो की अगर मैं बात करूं तो आइडियल रेशियो इसका होता है two is to one. Important है सर, ठीक है, ध्यान रखिएगा, आइडियल रेशियो आपसे पूछा जा सकता है। Current assets is equals to, अगर मान लो तुम्हें करंट असेट कैलकुलेट करना है तो अब ये मत पूछना सर करंट असेट्स क्या होता है, करंट लायबिलिटी क्या होता है।
Current assets is equals to debtors जो भी दे रखे हैं, उसके जो भी आपने प्रोविजंस बना रखे हैं, सबसे पहले उसे माइनस कर दो। बी आर जो भी है, मार्केटेबल सिक्योरिटीज, कैश और अक्रूड इनकम, साथ ही साथ स्टॉक्स हो गए और प्रीपेड एक्सपेंसेस हो गए, इन सबको अगर तुम सम कर देते हो तो तुम्हारा निकल कर आ जाएगा करंट एसेट। बात करूं करंट लायबिलिटी की, तो तुम्हें इसमें प्लस करना होगा trade creditor, bills payable, outstanding expenses, bank overdraft और प्रोविजंस फॉर टैक्स। इन दोनों, इन सारों को अगर तुम सम कर दोगे और करंट एसेट अपॉन में सीएल कर दोगे तो तुम्हारा निकल जाएगा current ratio. So current ratio express करता है relationship between the current assets and current liability. Clear है यहां तक? बात करता हूं नेक्स्ट टाइप ऑफ रेशियो जो कि यहां पे निकल कर आता है हमारा क्विक रेशियो। इंपॉर्टेंट बातें बताऊंगा। क्विक रेशियो को सर हम एसिड टेस्ट रेशियो और लिक्विड रेशियो भी बोलते हैं। इसका फॉर्मूला होता है क्विक असेट्स अपॉन में करंट लायबिलिटी। इंपॉर्टेंट पॉइंट सबसे बताऊंगा, इसका स्टैंडर्ड रेशियो कह लो या फिर आइडियल रेशियो कह लो, कंफ्यूज मत करना। इसका होता है वन इज टू वन, ठीक है। इसमें सर क्या होता है, यहां पे हम देखते हैं क्विक एसेट्स और करंट लायबिलिटी के बीच के रिलेशनशिप को समझते हैं। जो क्विक रेशियो होता है या फिर एसिड टेस्ट रेशियो होता है वो क्विक एसेट्स और करंट लायबिलिटी के बीच के रिश्ते को दर्शाता है। तो ये चीज़ ध्यान रखिएगा। अगर आपको क्विक एसेट्स निकालना है तो आपके जो भी करंट एसेट्स हैं उसमें आप स्टॉक माइनस कर दो और प्रीपेड खर्चे माइनस कर दो, आपके क्विक एसेट निकल कर आ जाएंगे। वहीं बात करूं वर्किंग कैपिटल अगर आपको निकालना है तो बहुत बेसिक फॉर्मूला बचपन से पढ़ते हैं, current assets minus current liability कर दे तो ये हमारा निकल कर आ जाएगा। और फाइनली अगर हमें निकालना है क्विक रेशियो तो आपको ये बेसिक फॉर्मूला यूज करना होगा, क्विक एसेट्स अपॉन में क्विक करंट लायबिलिटी, ठीक है। नेक्स्ट रेशियो यहाँ पे निकल कर आता है सुपर क्विक रेशियो और एब्सोल्यूट कैश रेशियो। बेसिक है, इंपॉर्टेंट नहीं है। सिंपली आपके जो भी कैश दे रखे हैं, बैंक्स दे रखे हैं और मार्केटेबल रेशियो, तीनों को सम करो, डिवाइड मार दो किससे, करंट लायबिलिटी, बात खत्म। देखो अब तुम्हें लगेगा कि सर हमें डिटेल में पढ़ाना था आपको ये चैप्टर, यार नहीं पढ़ा सकता डिटेल में, ऑलरेडी कोर्स में मैंने ये सारी चीज़ें पढ़ा रखी हैं, तो यहाँ पे इसे मैं नहीं कवर कर सकता हूँ। रिवीजन सीरीज है तो यार मुझे रिवीजन की तरह इसे लेना होगा। बात करूँ सॉल्वेंसी रेशियो की, तो सॉल्वेंसी रेशियो क्या करता है सर? तुमने मेरे साथ देखा अभी ऊपर वाले कौन से रेशियो थे सर, हमने कौन से रेशियो भी पढ़े, भूल गए, liquidity ratio. Liquidity ratio measure करता है short term obligation of a firm. यहां पे जब बात करता हूं सॉल्वेंसी रेशियो की, तो ये लॉन्ग टर्म फाइनेंशियल कैपेबिलिटी को जज करता है किसी भी एंटरप्राइज के। क्या आप ड्यू डेट पे, मैच्योरिटी डेट पे आप इंस्टॉलमेंट्स आप पे कर पा रहे हो इन लॉन्ग टर्म या नहीं कर पा रहे हो, वो कौन बताता है सर? हमारा सॉल्वेंसी रेशियो बताता है, ठीक है सर।
इसे हम लॉन्ग टर्म सॉल्वेंसी के नाम से भी जानते हैं, ये चीज़ याद रखिएगा। सबसे पहला यहाँ पे हम देखना है हमें डेट इक्विटी रेशियो, ठीक है। डेट रेशियो, सबसे पहले एक चीज़ बता दूं, डेट इक्विटी रेशियो जो होता है इसे हम प्योर रेशियो के फॉर्म में एक्सप्रेस करते हैं, प्योर रेशियो के फॉर्म में एक्सप्रेस करते हैं, ठीक है। इसका फॉर्मूला होता है लॉन्ग टर्म डेट अपॉन में शेयर होल्डर्स के जो भी फंड्स होंगे उसके through. Sir share holders fund फिर कैसे कैलकुलेट करेंगे ये भी बता दो। ठीक है सर, देखिए शेयर होल्डर फंड को कैलकुलेट करने के लिए आपको आपके जो भी इक्विटी शेयर कैपिटल होंगे, प्रेफरेंस शेयर कैपिटल होंगे, रिजर्व सरप्लस होंगे और फिक्टिशियस एसेट। सबसे पहले याद रखो बैलेंस शीट का जो सबसे टॉप वाला होता है equity share, preference share, reserve surplus, तीनों को सम कर दो, उसमें जो भी फिक्टिशियस एसेट्स होते हैं उसे माइनस कर दो। क्लियर है यहाँ तक? उसके बाद अगर मैं बात करूं equity, equity share holders fund plus preference share capital, capital employed minus long term debt, net fixed assets plus investments plus working capital minus long term, ठीक है, माइनस लॉन्ग टर्म। क्या सर इतने इतने सारे सारे फॉर्मूलेज याद रखने? बिल्कुल भाई याद रखने। Net fixed asset plus investment plus current assets minus current liability minus long term debt. और छठा आता है इसमें total assets minus total debt. Sir debt equity ratio क्या बताता है? ये स्टैब्लिश करता है a relationship between long term debt and share holders fund. Long term debt जितने भी होते हैं, लॉन्ग टर्म डेट तुमने पढ़ा होगा स्टार्टिंग में, FINANCIAL STATEMENT के स्टार्टिंग में, ठीक है, जब डिटेल स्टडी कर रहे होगे तो उसके बीच और शेयर होल्डर्स के जो फंड्स होते हैं उनके बीच दोनों के रिश्ते को कौन एक्सप्रेस करता है? Sir debt equity ratio express करते हैं, ठीक है। एक मिनट रुकना यार। बात करते हैं टोटल एसेट डेट रेशियो की, तो इसे अगर हमें निकालना हो तो टोटल एसेट्स अपॉन में लॉन्ग टर्म डेट कर देंगे। अब total asset to debt ratio जो होता है वो स्टैब्लिश करता है a relationship between total assets and total long term debt, ये चीज याद रखिएगा। प्रोप्राइटरी रेशियो की अगर मैं बात करूं, किधर गया भाई प्रोप्राइटरी रेशियो, तो प्रोप्राइटरी रेशियो में हम प्रोप्राइटर्स फंड को डिवाइड करते हैं टोटल एसेट से इंटू हंड्रेड कर देते हैं। अब देखिए सर प्रोप्राइटर फंड देख के कंफ्यूज मत करिएगा, शेयर होल्डर फंड को ही प्रोप्राइटर्स फंड यहाँ पे हम बोलते हैं। चलो बात करते हैं इंटरेस्ट कवरेज रेशियो की। तो इंटरेस्ट कवरेज निकालने का फॉर्मूला होता है net profit before interest and taxes, NBIT, upon में लॉन्ग टर्म इंटरेस्ट जो आपके लॉन्ग टर्म डेट्स पे होगा उसे आपको लेना है, और इससे हम टाइम्स में two times, three times, four times के फॉर्म में एक्सप्रेस करते हैं। कैपिटल गियरिंग रेशियो क्या है सर? एडिशनल है sir. Funds bearing fixed financial payments upon में इक्विटी शेयर फंड्स इंपॉर्टेंट नहीं है।
तीसरा टाइप आता है activity ratio. Activity ratio sir है क्या? It measures the effectiveness with which a firm use it available resources. These ratio helps in commenting on the efficiency of an enterprise in managing its assets. ये रेशियो जो होता है किसी भी इंटरप्राइज के एफिशिएंसी को डिनोट करता है। सर कैसी एफिशिएंसी? यहाँ पे ये देखा जाता है कि आप अपने एसेट्स को कितने इफेक्टिवली मैनेज कर पा रहे हो, कितने एफिशिएंटली मैनेज कर पा रहे हो, उसी को यहाँ पे रिप्रेजेंट किया जाता है। तो सबसे पहला इसमें टाइप आता है स्टॉक टर्नओवर रेशियो। इसका फॉर्मूला होता है cost of goods sold upon में एवरेज स्टॉक। टाइम्स के टर्म में यहाँ पे हम एक्सप्रेस करते हैं, नोट सर दे रखे हैं। एवरेज स्टॉक अगर आपको निकालना हो, ठीक है, एवरेज स्टॉक अगर आपको निकालना हो तो आप ये फॉर्मूला यूज कर दो। एवरेज तो देखो सबको मालूम रहता है, ओपनिंग प्लस क्लोजिंग अपॉन में टू। अगर आपको कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड निकालना है तो यहाँ पे तुम्हारे लिए दो फॉर्मूलाज हैं, पहला ये हो गया और दूसरा ये हो गया, ठीक है। नेक्स्ट टाइप ऑफ रेशियो यहाँ पे निकल कर आता है जो कि है debtors turnover ratio. Debtor turnover ratio में तुम्हें याद रखना होगा नेट क्रेडिट सेल अपॉन में एवरेज डेटर। फॉर्मूला होता है इसका टाइम्स में, ठीक है, फॉर्मूला नहीं बोलूंगा, जो भी रेशियो निकल कर आता है वो टाइम्स में होता है। अगर सर हमें एवरेज डेटर्स निकालना होगा तो यहाँ पे ओपनिंग बैलेंस लेना होगा, ओपनिंग बीआर लेना होगा, क्लोजिंग बैलेंस लेना होगा, मतलब डीआर डेटर्स की बात की जा रही है यहाँ पे, डीआरएस जो है डेटर्स है, और फिर क्लोजिंग बिल्स ऑफ रिसीवेबल लेना है, ठीक है। क्लियर करके दोबारा से बता दे रहा हूँ तुम्हें। ओपनिंग डेटर्स लोगे सर, ओपनिंग बिल रिसीवेबल लोगे, क्लोजिंग डेटर्स लोगे और क्लोजिंग बिल्स रिसीवेबल लोगे, डिवाइड कर दोगे टू से। और अगर हमें नेट क्रेडिट सेल्स निकालना है तो जो भी ग्रॉस क्रेडिट सेल होगा उसमें हम सर माइनस कर देंगे अपने सेल्स रिटर्न को। Clear. Average debt collection period एक इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है सर। यहाँ पे आपको देखना पड़ता है कि आप अपने डेट को कैसे कलेक्ट कर रहे होते हो, तो यहाँ पे सिंपली आप ये फॉर्मूला लगा सकते हो, ट्वेल्व मंथ्स ले लो या फिर फिफ्टी टू वीक्स ले लो या फिर थ्री सिक्सटी फाइव डेज ले लो, उसमें आपके जो डेटर्स टर्नओवर रेशियो उससे आप उसे डिवाइड कर दो। क्लियर है। क्रेडिट टर्नओवर अगर आपको निकालना है तो नेट क्रेडिट कितने परचेज हुए अपॉन में एवरेज क्रेडिटर कितने हैं, उससे ये निकल जाएगा। ये दो नोट्स भी देख लेना। और अगर आपको एवरेज डेट पेमेंट पीरियड निकालना है तो ट्वेल्व मंथ्स अपॉन में fifty two weeks plus three sixty five day, plus नहीं है स्लैश है यहाँ पे, कुछ भी ले सकते हो, अपॉन में क्रेडिटर्स टर्नओवर रेशियो। फिर उसके बाद और भी कुछ फॉर्मूलाज दिए गए एडिशनल है, ये देख लेना। एक इंपॉर्टेंट यहाँ पे है वर्किंग कैपिटल टर्नओवर रेशियो। इसका फॉर्मूला होता है नेट सेल्स अपॉन में नेट वर्किंग कैपिटल। इसे हम टाइम्स के टर्म में एक्सप्रेस कर रहे होते हैं। अगर हमें वर्किंग कैपिटल निकालना होता है तो current assets minus current liability करते हैं। बात करते हैं प्रॉफिटेबिलिटी रेशियो की, तो ये आपके, ठीक है, आपने जो भी सेल्स कर रखे हैं, आपने जो भी इन्वेस्टमेंट कर रखे हैं, उसे जो भी रिटर्न आ रही होती है उसे मेजर कौन करता है सर? प्रॉफिटेबिलिटी रेशियो। इसमें सबसे पहला आता है ग्रॉस प्रॉफिट रेशियो। निकालने का फॉर्मूला है ग्रॉस प्रॉफिट अपॉन में जो भी आपके नेट सेल्स आए हैं इंटू हंड्रेड कर दो। सर ग्रॉस प्रॉफिट फिर से बता दो, नेट सेल्स माइनस सीओजीएस।
बात करें ऑपरेटिंग रेशियो की, तो ऑपरेटिंग रेशियो में हमें याद रखना होगा ऑपरेटिंग कॉस्ट अपॉन में नेट सेल्स इंटू हंड्रेड। अब ये एक चीज याद रखिएगा, operating cost is equals to cost of good sales plus operating खर्चे। इंपॉर्टेंट है sir operating cost. Sir operating cost क्या होते हैं सर? याद रखिए जो हमारे ऑपरेशनल एक्टिविटीज़ में जो भी खर्चे हो रही हैं, डे टू डे एक्टिविटीज़ में खर्चे हो रही हैं, उसके बारे में चर्चा की जाती है ऑपरेटिंग रेशियो में। ऑपरेटिंग प्रॉफिट रेशियो सर क्या है? ऑपरेटिंग प्रॉफिट अपॉन में नेट सेल्स कर दो। नेट प्रॉफिट सर क्या है? नेट प्रॉफिट अपॉन में नेट सेल्स कर दो, इंटू हंड्रेड कर दो। सिंपल सिंपल बातें यहाँ पे की गई है। अब देखो ये एक यहाँ एडिशनल चीज़ दे रखा है in relation to investment R O I, पहले हुआ करता था इंपॉर्टेंट, लेकिन अब नहीं है कोई खास, लेकिन देख लेना। Net profit before interest and tax upon में कैपिटल एम्प्लॉयड। अब सर ये चीज़ याद रखिए, कैपिटल एम्प्लॉयड आपको निकालना होगा, ठीक है, इंटू हंड्रेड यहाँ पे करना होगा। परसेंटेज के फॉर्म में इसे हम एक्सप्रेस करते हैं। तुम्हें लगा होगा सर ने तो बस आज रीड मार दिया फॉर्मूला, तो यार रिवीजन में और कुछ भी मैं नहीं करवा सकता हूँ, मेरे एंड से बस मैं इतना कर सकता हूँ। अब एक चीज़ मैं तुम्हें बताना चाहूँगा, इसकी पीडीएफ तुम टेलीग्राम से बहुत ही ईजिली डाउनलोड कर सकते हो। सर पीडीएफ क्यों दे रहे हो आप, तो कभी देते नहीं थे पीडीएफ, इसलिए दे रहा हूँ भाई क्योंकि इसमें सिर्फ फार्मूलाज है, तुम्हें रट्टा मारना होगा, ठीक है। फार्मूलाज लर्न कर लेना, क्वेश्चन आए क्वेश्चन लगा लेना। आई होप तुमने डिटेल स्टडी करे होंगे इस पर्टिकुलर चैप्टर से, तभी जाकर तुम इस चैप्टर से स्कोर कर सकते हो। जस्ट मैंने तुम्हें आज फॉर्मूलेज रिकॉल करवाए हैं और मैंने तुम्हें कुछ भी नहीं करवाया और मैं कुछ करवाऊंगा भी नहीं। हाँ, लेकिन अगर तुम डिमांड करते हो, देखता हूँ बहुत परेशानी अगर तुम्हें आ रही है तभी करवा सकता हूँ, लेकिन वो भी बहुत कम चांसेस है। तो यार मिलेंगे नेक्स्ट डे, तब तक के लिए धन्यवाद।